नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से बाजू की Cutting and Stitching. तो देखिए, सबसे पहले हम अस्तर की Cutting करेंगे और जो ये हमारा कपड़ा है साड़ी का, उसकी Cutting करेंगे। तो देखिए, अगर आप चाहें तो लंबाई में ज़्यादा भी ले सकती हैं और छोटी बाजू भी बना सकते हैं, Cutting इसी तरीके से रहेगी। अब देखिए, कुछ लोग बोल रहे थे कि आप हर बाजू में जोड़ लगाते हैं, तो देखिए जोड़ के लिए तो ऐसा है जैसा कपड़ा होता है उसी के हिसाब से जोड़ लगता है। तो देखिए, यहाँ पे कपड़े की जो चौड़ाई है वो साढ़े पंद्रह इंच है। अब इसको हम ऐसे करके डबल करेंगे। डबल करने के बाद अब यहाँ पे हम लंबाई लेंगे Cutting के लिए, तो तीन इंच लेंगे हम यहाँ पे। और इसके बाद देखिए हम इसको ऐसे ऊपर की साइड लेके जाएंगे। लंबाई आप जितनी भी रख सकते हैं बाजू की, दस इंच या ग्यारह इंच या तीन इंच या चार इंच। अभी मैंने लंबाई नहीं ली है। अब यहाँ पे देखिए ये हो गई Cutting. अब इसके बाद देखिए यहाँ पे जैसे हम लंबाई रखेंगे बाजू की चार इंच, तो यहाँ पे पाँच इंच पर Cutting करनी है। यहाँ पे जुड़ा हुआ है कपड़ा तो अलग कर लेंगे। अब ये साड़ी का कपड़ा है, इसको भी डबल करके रखेंगे। यहाँ पे इसके बराबर आ रही है लंबाई, लेकिन हम इसमें तुरपाई करेंगे और इसको बीच में रखेंगे कपड़े को। देखिए यहाँ पे लंबाई ज़्यादा है, यहाँ से यहाँ तक, क्योंकि Cutting का कपड़ा बचा हुआ है। यहाँ पे इसकी जो लंबाई है वो सात इंच है, यहाँ पे Cutting का कपड़ा है तो साढ़े पाँच इंच आ रहा है। इसको हम ऐसे करके रखेंगे। साड़ी का कपड़ा थोड़ा बड़ा ही काटेंगे। यहाँ पे जुड़ा हुआ है, एक टुकड़े को हटा देंगे। यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे और पहले हम बीच में सिलाई लगाएंगे। इससे क्या है, अस्तर और साड़ी का कपड़ा बराबर जुड़ जाएगा। जैसे हम तुरपाई वाला बनाएंगे बाजू, तो इसको हम ऐसे करके अंदर की साइड पहले सिलाई लगाएंगे, उसके बाद तुरपाई, इस तरीके से। अब यहाँ पे भी सिलाई लगा लेंगे। अब अस्तर के बराबर Cutting करेंगे। अब देखिए अच्छे से हमारी अस्तर और साड़ी का कपड़ा दोनों जुड़ गया। अब इसको हम जोड़ेंगे बाजू में। यहाँ पे जो हमने सिलाई लगाई है उसको थोड़ा खोल लेंगे।
अब देखिए बाजू में बीच में यहाँ पे एक निशान लगाएंगे। अब इसके बाद इसको शोल्डर पे जोड़ेंगे इस तरीके से। शोल्डर पे जोड़ने के बाद हम इसको अब इस तरीके से नापेंगे। अब यहाँ से सिलाई लगाएंगे। अब देखिए हमारी बाजू लग गई है। अब हम इसमें फिटिंग की सिलाई लगाएंगे और ये जो कपड़ा है इसको ऊपर की साइड ही रखेंगे। कुछ बातें हमें ध्यान में रखनी है जब भी हम बाजू लगाएंगे, पीछे से भी हमारी ये सिलाई का जो कपड़ा है वो ऊपर की साइड होना चाहिए, आगे से भी। अब यहाँ पे जैसे हमारी मोरी है बारह इंच, तो छः इंच पे निशान लगा लेंगे और जो भी हमारी फिटिंग की सिलाई है उसमें इसको जोड़ देंगे। अब देखिए सिलाई को हमें यहाँ पे डबल लगाना है और यहाँ पे डबल लगाना है, क्योंकि यहाँ से हमारी सिलाई खुल सकती है और यहाँ से। अब देखिए यहाँ पे हमने बाजू लगा ली। अब देखिए आप लोग बोल रहे थे कि आप जोड़ लगाते हैं, अब ये कपड़ा बराबर है तो ये बराबर आ गई बाजू, और कपड़ा छोटा होता है तो उसमें जोड़ लगाना पड़ता है। तो इस तरीके से भी आप बना सकते हैं और इसी तरीके से हम ये दूसरी बाजू है इसी तरीके से बनाएंगे। आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे ज़रूर कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।